NEET UG exam की तैयारी कर रहे सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। बच्चों, हम आपको Step Up Academy के इस प्लेटफॉर्म पर NEET यूजी की कंप्लीट प्रिपरेशन करवाने वाले हैं फ्रॉम ए टू जेड। सारी की सारी तैयारी आपको यहीं पर मिलेगी। तो पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मैं आपका बायोलॉजी मेंटर डॉक्टर सिद्धांत मिश्रा आपको कंप्लीट बायोलॉजी पढ़ाऊंगा। फर्स्ट चैप्टर क्लास 11th का The Living World चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे और उसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी काम की बातें कर लेते हैं regarding the Step Up Academy. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेटा, हमारा एप्लीकेशन है जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और इसके बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि यहाँ पर ऑनलाइन क्लासरूम मिलेगी आपको, डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलेंगे, लाइव टेस्ट सीरीज मिलेगी। टेस्ट सीरीज के बारे में अभी अलग से भी बात करूंगा। पर्सनलाइज्ड असिस्टेंस मिलेगा, मतलब अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी दिक्कत आती है एग्जाम रिलेटेड, तो वहाँ पर आपको पर्सनलाइज तरीके से उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन दिया जाएगा। करियर काउंसलिंग, अगर आप टेंथ से इलेवेंथ में जा रहे हैं या ट्वेल्थ क्लास पास कर रहे हैं और आगे आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, इससे रिलेटेड करियर काउंसलिंग भी आपको मिलेगी। Twenty four into seven free access है आपकी, और अगर आप इसको रेफर करते हैं अपने किसी फ्रेंड को तो आप कुछ पैसे भी अर्न कर सकते हैं। साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंटली यहाँ पर आपको फ्री नोट्स भी मिलने वाले हैं, राइट। अगली बात कर लेते हैं ज़रा। जी हाँ, S A I N T S, that is Step Up Academy Innovative National Test Series. जी हाँ, तो Step Up Academy इस साल करने वाला है कुछ बहुत ही बड़ा, एक टेस्ट सीरीज जो कि आने वाली है आपके अपने शहर तक ऑफलाइन मोड में और आपके अपने फ़ोन तक ऑनलाइन मोड में, NEET Exam के लिए, आईआईटी जेईई एग्ज़ाम के लिए, और जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में हैं जिनका बोर्ड का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, उनके लिए सब्जेक्टिव टेस्ट भी इस टेस्ट सीरीज़ के अंदर होंगे। ज़्यादा जानकारी चाहिए आपको इस टेस्ट सीरीज़ के बारे में तो Step Up official twenty four into seven quiz group है टेलीग्राम पर, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के। आप वहां से जाकर इस क्विज ग्रुप को ज्वाइन कर लें और वहीं पर आपको इस टेस्ट सीरीज रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मिल जाएगी। तो बच्चों, टेस्ट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उससे रिलेटेड मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा। और अगर आप टेस्ट सीरीज लेते हैं तो आपकी जो प्रिपरेशन है वो कंप्लीट हो जाती है, आपको पता चलता है कि आप सही रास्ते पर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करूंगा बिना टाइम वेस्ट किए, and that is the living world. The living world, तो NEET यूजी का क्लास 11 का बायोलॉजी का पहला जो चैप्टर है The Living World. तो आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है। चैप्टर छोटा सा है, अगर देखूं कितने क्वेश्चंस आए हैं उससे तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लगता, लेकिन बेटा जहां पर एक एक क्वेश्चन के लिए इतनी मारामारी है वहां कोई भी चैप्टर को अनइम्पॉर्टेंट कहना सही नहीं होगा, राइट। तो देखें 2018 में, 2018 में अगर आप देखेंगे तो 2018 में एक क्वेश्चन आया है भाई टैक्सोनॉमिकल एड से, जिसको कि अभी न्यू एनसीईआरटी में तो हटा दिया गया है। आ, फिर इसके बाद 2019 में दो क्वेश्चन आए थे diversity in the world living world से, एक क्वेश्चन टैक्सोनॉमिकल एड्स से। 2020 में कोई क्वेश्चन नहीं आया, 2021 में एक क्वेश्चन आया है again diversity in the living world से। 2022 में टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज और एड्स से एक एक क्वेश्चन जो है वो आया हुआ है। 2023 में भी कोई क्वेश्चन नहीं आया, 2024 में प्रोबेबली एक क्वेश्चन जो है वो आया था। तो आगे भी क्वेश्चन जो है वो आने के चांसेस हैं। अच्छी चीज़ें, कुछ अच्छे कंसेप्ट, कुछ बेसिक चीज़ें जो हैं वो इस चैप्टर के अंदर हैं। तो पहला चैप्टर जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं बेटा बिना देरी किए हुए, तो बहुत मज़ा आने वाला है। सबसे पहले जो ये फोटो है दादाजी की, अर्नस्ट मेयर साहब की, जो कि 1904 से लेकर 2004 तक यानी 100 साल जिंदा रहे। अब बात यह है कि इनकी फ़ोटो सबसे पहले एनसीईआरटी के पहले पेज पर ही क्यों दी हुई है? वो इसलिए दी हुई है क्योंकि अर्नस्ट मेयर साहब को कहा जाता है Darwin of the twentieth century, 20वीं शताब्दी का डार्विन। इसका मतलब डार्विन भी उससे पहले बहुत बड़ी तोप रहे होंगे, ठीक है, तो बिल्कुल सही बात है। तो चार्ल्स डार्विन के जो, अ, क्या कहते हैं कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं वो जितने रिमार्केबल हैं, कुछ उतने ही रिमार्केबल अर्नस्ट मेयर के भी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, इसलिए अर्नस्ट मेयर को डार्विन के नाम पर, अ, Darwin of the twentieth century कहा जाता है। अगर इनके एरियाज ऑफ रिसर्च की मैं बात करूं, एरियाज ऑफ रिसर्च की बात करूं तो बेटा जैसे कि ornithology, ornithology, zoogeography, taxonomy, systematics, evolution और इसके अलावा बायोलॉजी का इतिहास और उसका दर्शन, यानी हिस्ट्री और philosophy of biology, history and philosophy of biology, ठीक है। तो इसमें से अब देखिए जो टैक्सोनॉमी है, सिस्टमैटिक्स है, ये इसी चैप्टर में आगे हम लोग पढ़ेंगे। ऑर्निथोलॉजी होता है बेटा, बर्ड्स की स्टडी होती है, ठीक है, the study of birds is called as ornithology. Zoogeography होता है कि जो एनिमल्स हैं उनका कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है, ज्योग्राफिकली उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, ठीक, दैट इज जू जियोग्राफी। बाकी सारे टर्म्स जो हैं आगे हम पढ़ेंगे ही। अर्नस्ट मेयर की सबसे जो इंपॉर्टेंट, सबसे रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन है वो ये है बेटा कि जो करंटली एक्सेप्टेड डेफिनेशन है स्पीशीज की, ठीक, स्पीशीज की करंटली एक्सेप्टेड डेफिनेशन वो अर्नस्ट मेयर ने दी थी, ठीक है। तो he gave the currently accepted definition, ठीक है। देखिए नोट्स बनाने के लिए मैं ये कहूँगा कि आप शुरू से ही कॉपी एक रजिस्टर जो है वो बना लें और मेरे साथ साथ जो है वो जो भी मैं लिखवाता हूँ वो लिखते चले। पढ़ना बेटा आपको एनसीईआरटी से ही है, मेरे नोट्स आपको एनसीईआरटी को एक्सप्लेन करने में, एनसीईआरटी को अच्छे से याद रखने में मदद करेंगे, ठीक है। तो आप नोट्स बनाते जाएं और साथ ही साथ एनसीईआरटी को पढ़ते जाएं। हम लोग एनसीईआरटी को भी यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है, आपके साथ ही साथ मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक। और जो भी उसमें मेन, देखिए मुझे लगता है कि एनसीईआरटी के अंदर जो अंग्रेजी आती है उसकी वजह से बच्चों को ज़्यादा दिक्कत आती है, अदरवाइज़ कुछ बहुत कठिन जो है वो उसमें नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता चलूँगा, एनसीईआरटी पे ही, एनसीईआरटी के साथ ही पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो जो पढ़-, पढ़ाने का तरीका होगा वो यही होगा कि एनसीईआरटी को लेकर चलेंगे और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं हमारे, ठीक है, 10 साल 11 साल में जो क्वेश्चंस आए हैं, अगर उसमें कुछ इधर उधर का थोड़ा बहुत आया है तो हम उस चीज़ को थोड़ा बहुत लेकर चलेंगे। कोई हम, अ, एनसीईआरटी से बहुत दूर जो है वो जाने का प्रयास नहीं करेंगे। जो भी चीज़ें रेलेवेंट नहीं है वो नहीं पढ़ेंगे बेटा, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा डार्विन, अ, सॉरी, म-, मेयर साहब को जो है वो, अ, बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले थे, ठीक है। नोबेल प्राइज़ नहीं मिला था तो ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी, ठीक, कहा जाता है इनको, बिकॉज इनको बहुत सारे प्रेस्टिजियस बायोलॉजी से रिलेटेड अवार्ड जो है वो मिले थे। बहुत सारे लोग उसको पढ़ाते हैं बट मुझे नहीं लगता कभी वो क्वेश्चन आएगा। आगे बढ़ते हैं, अब बात आ जाती है सर व्हाट इज लिविंग, ठीक है, लिविंग क्या होता है, जैसे चैप्टर का नाम है, ठीक। अब देखो ऐसा है कि जो न्यू एनसीईआरटी है उसमें से ये टॉपिक है डिलीटेड, लेकिन अगर 2024 का जो पेपर आया अगर आप उसको देखेंगे नीट का, तो बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स थे जो डिलीटेड थे लेकिन फिर भी वो पेपर में आए, तो इसलिए हम लोग रिस्क ना लेते हुए इन टॉपिक्स को भी कवर करेंगे, ठीक है। किसी डिलीटेड चैप्टर से कोई क्वेश्चन तो नहीं आया, लेकिन डिलीटेड टॉपिक से क्वेश्चन ज़रूर आए थे, ठीक है। तो हम लोग रिस्क नहीं लेंगे और पढ़ेंगे भाई। तो व्हाट इज लिविंग, तो सबसे पहली चीज़ देखो भैया, लिविंग हम उनको कहते हैं, यानी जीवित वस्तुएं हम उन्हें कहते हैं, objects having self sustaining processes, वो ऑब्जेक्ट्स जिनमें सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है, उन्हें हम लिविंग कहते हैं। सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेस मतलब ऐसे प्रोसेस जिससे वो खुद को जीवित रख सकते हैं, ठीक है, जिससे वो खुद को सस्टेन कर सकते हैं, ठीक, अपनी जो अवस्था है, जो जीवित अवस्था है उसको बनाए रख सकते हैं, ठीक, जो लिविंग स्टेट है उसे बनाए रख सकते हैं, that is self sustaining process, जैसे रेस्पिरेशन, ठीक है। और नॉन लिविंग की अगर बात करें तो नॉन लिविंग क्या होता है? अब देखो दो तरीके की चीजें नॉन लिविंग है। एक तो जैसे चेयर है, टेबल है, ठीक है, ये पेन है, इसमें कभी भी कोई सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेस थी ही नहीं। इस स्ट्रक्चर के अंदर कभी कोई सेल्फ सस्टेनिंग, सस्टेनिंग प्रोसेस जो है वो थी ही नहीं। ये है inanimate object, this is the inanimate object, ठीक, तो ये भी नॉन लिविंग है। सो एक तो objects that never had never had self sustaining processes, जिन्हें क्या बोल सकते हैं, इनएनिमेट, ठीक है। और इसके अलावा ऑब्जेक्ट्स जिनमें सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेस थे और वो बंद हो गए, यानी वो लिविंग थे और वो क्या हो गए, डेड, ठीक, तो वो भी नॉन लिविंग माने जाएंगे। तो objects in which self sustaining processes processes have stopped, जिनमें सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेस जो है वो क्या हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं, तो इन्हें हम क्या कहेंगे, डेड, ये डेड हो जाएंगे भाई, तो ये भी नॉन लिविंग हो गए, ठीक है। अब बात आती है सर, अब बताइए कुछ कैरेक्टर्स बताइए जिससे पता चले कि कोई भी चीज जो है वो लिविंग है, ठीक है, कुछ कैरेक्टर्स बताइए। तो आगे हम बेटा कुछ कैरेक्टर्स पढ़ेंगे और फिर देखेंगे उनमें में से कि वो लिविंग के डिफाइनिंग फीचर्स हैं या नहीं है। अब एक नई बात आ जाएगी, और वो क्या है कि सर डिफाइनिंग फीचर क्या है, ठीक, नई बात आ गई कि sir what is defining feature. So defining feature या डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग किसको कहेंगे? ये बेटा उन प्रॉपर्टीज को कहेंगे जो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाए जाएं, ठीक है, found in all living organisms, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में पाए जाएं और नॉन लिविंग में नहीं पाए जाएं, ठीक है, not found in non living organisms, non living objects I should write, ठीक है, not organisms, non living objects, ठीक है। तो डिफाइनिंग फीचर कब कहेंगे? जब सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो प्रॉपर्टी पाई जा रही हो और नॉन लिविंग में वो प्रॉपर्टी ना पाई जा रही हो। तो आगे चलेंगे, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को देखेंगे, ठीक, जो कि लिविंग में पाए जाते हैं, और फिर उसे इस बात पर तोलेंगे कि वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है या डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। So let us move on, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला important properties of living being में सबसे पहली प्रॉपर्टी आती है बेटा ग्रोथ, ठीक है, ग्रोथ। तो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म बेटा ग्रोथ शो करते हैं। All living organisms, all living organisms show growth. सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या शो करते हैं? ग्रोथ शो करते हैं।
ग्रोथ कब मानी जाएगी? ठीक है, हम कब मानेंगे कि ग्रोथ हो रही है? ठीक है, तो increase in mass, increase in mass plus increase in number of cells. Increase in mass यानी मास बढ़ रहा है, वजन बढ़ रहा है, और या फिर नंबर ऑफ सेल्स जो है वो बढ़ रही हैं। ठीक है, दोनों साथ भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक भी हो सकता है। ठीक है, ये है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ। ये क्या है? कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ। अभी बेटा आगे थोड़ा सा पढ़ेंगे तो इस बात पर एक बार मैं वापस आऊंगा। ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ है ये। ठीक है भाई, ओके, मान गए कि सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ होती है। ठीक है, मास में इंक्रीज होता है, नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होती है, तो ग्रोथ कहा जाता है। ठीक, ओके, बात करें अगर लिविंग बींग्स की, तो यहां पर जो ग्रोथ होती है बेटा वो अंदर से होती है। ग्रोथ इज इंट्रिंसिक, या इसी को हम प्रोटोप्लाज्मिक कहते हैं, प्रोटोप्लाज्मिक ग्रोथ कहते हैं। ठीक, ऐसा तो है नहीं कि हम बाहर जो है वो सड़क पर घूम रहे थे और धूल के कण आए और हमारे ऊपर जो है वो पार्टिकल्स आकर जमा होते गए, होते गए, होते गए और हमारी बॉडी का साइज जो है वो लगातार बढ़ता गया। पहले हम बचपन में बहुत छोटे थे, फिर क्या हुआ, बॉडी में सेल डिवीजन हुआ और सेल डिवीजन होते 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 आज जो है इतने बड़े हो गए, राइट। ठीक, और साथ ही साथ हमारी सेल्स के साइज में भी इंक्रीज हुआ। ठीक है, तो सेल डिवीजन होने की वजह से नंबर ऑफ सेल्स बढ़ी हैं, सेल के साइज में भी इंक्रीज हुआ है और इसकी वजह से ओवरऑल मास में भी इंक्रीज हुआ है। तो मास में भी इंक्रीज हुआ, नंबर ऑफ सेल्स में भी इंक्रीज हुआ और इसलिए क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है। ठीक, तो हमारी जो ग्रोथ है वो बॉडी के अंदर से होती है। ठीक, लिविंग ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट्स की जो ग्रोथ है वो बॉडी के अंदर से होती है। लेकिन नॉन लिविंग को अगर देखें, यहां पर बेटा क्या ये ग्रोथ शो करते हैं? यस, ग्रोथ शो करते हैं। ठीक है, लेकिन वो ग्रोथ एक्सट्रिंसिक है। जैसे मान लीजिए डेजर्ट के अंदर एक रेगिस्तान में बालू के टीले, बालू के टीले कैसे ग्रो करते हैं? पहले छोटे होते हैं, हवा चलती है और बालू उसके ऊपर आकर ग्रो-, आकर जो है वो इकट्ठा होती जाती होती जाती और वो बालू का टीला हो जाता है बड़ा। ठीक है, तो धीरे धीरे करके बालू के टीले का साइज जो है वो बढ़ रहा है, ग्रोथ हो रही है, लेकिन वो कैसे हो रही है? Due to deposition of material from outside, बाहर से मटेरियल डिपॉजिट हो रहा है। ठीक, और इसलिए ग्रोथ कैसी है, वो एक्सट्रिंसिक है। ठीक, तो ग्रोथ इज एक्सट्रिंसिक। ग्रोथ कैसी है यहां पर? एक्सट्रिंसिक है बेटा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल माउंटेन्स पहाड़ जो हैं, ठीक है, बोल्डर्स यानी पत्थर, और सैंड ड्यून्स यानी बालू के टीले, ये कैसे ग्रो करते हैं? Due to deposition of material from outside, ठीक है। ये जो है ये grow due to deposition of material, material from outside. इसके अलावा अगर एक और चीज आप कंसिडर कर सकते हैं, अगर हम देखें तो हमारी जो ग्रोथ होती है बेटा, एक बार हाइट बढ़ गई, ठीक है, बचपन से लेकर अभी तक मान लीजिए हाइट बढ़ती रही, ठीक है, एक सर्टेन एज तक हाइट बढ़ती रही, तो वापस से वो हाइट कम नहीं हो जाएगी कभी। यानी जो हमारी ग्रोथ हो रही है वो इरिवर्सिबल ग्रोथ है। लिविंग बींग्स में जो ग्रोथ होती है that is irreversible growth. Whereas अगर हम, अ, यही नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को देखें, जैसे सैंड ड्यून को ही ले लें, जैसे कि हमारे पास ये बालू का टीला था, तो पहले जैसे हवा चलने की वजह से उस पर मटेरियल डिपॉजिट हुआ था, वैसे ही एक सर्टेन डायरेक्शन से हवा चलने की वजह से वो मटेरियल उससे उड़ भी सकता है और वो बालू का टीला वापस से छोटा भी हो सकता है। तो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स में जो एक्सट्रिंसिक ग्रोथ होती है बेटा वो रिवर्सिबल होती है, ठीक है, it can be reversed. Whereas living objects में जो ग्रोथ हो रही है वो इरिवर्सिबल है, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान रखेंगे, यहां पर जो ग्रोथ है, growth is irreversible, whereas non living में जो ग्रोथ हो रही है ग्रोथ इज रिवर्सिबल। तो लिविंग का कैरेक्टर क्या है सर? लिविंग का कैरेक्टर है या लिविंग की ग्रोथ कैसे होती है? इरिवर्सिबली होती है और अंदर से होती है, इंट्रिंसिक होती है, ठीक, ध्यान रहेगा। यानी सर एक चीज हमें दिख गई कि लिविंग और नॉन लिविंग दोनों में ही ग्रोथ हो रही है, और इसलिए क्लियर बात है, पहले अभी हम लोगों ने देखा था, मैंने कहा था आपको कि डिफाइनिंग प्रॉपर्टी कब बोलेंगे, जब एक प्रॉपर्टी सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाए और नॉन लिविंग में ना पाई जाए। लेकिन यहां पर लिविंग में भी पाई जा रही है, सभी लिविंग में पाई जा रही है बिल्कुल, नॉन लिविंग में नहीं पाई जा रही, सॉरी नॉन लिविंग में पाई जा रही है, तो दोनों में ही पाई जा रही है और इसलिए डिफाइनिंग प्रॉपर्टी जो है वो नहीं होगी, राइट, ठीक है। So it is not a defining property. क्या डेड ऑर्गेनिजम्स ग्रो करते हैं? No, dead organisms do not grow, dead organisms do not grow, ठीक, ओके। और थोड़ी सी बात कर लेते हैं एक बार जरा ग्रोथ से रिलेटेड ही, प्लांट्स और एनिमल्स में थोड़ा सा ग्रोथ को देख लेते हैं, ठीक है। तो प्लांट्स और एनिमल्स, देखो भैया, कभी ना कभी नाइन टेंथ में आप लोगों ने एक तरीके के टिश्यू का नाम पढ़ा होगा जिसका नाम है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। तो प्लांट्स के अंदर टिप्स पर, जैसे ये प्लांट की ये शूट टिप है, ये रूट टिप है, टिप्स पर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पाया जाता है। इसके अलावा बीच में भी जगह जगह पर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पाया जाता है। और इस मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की वजह से प्लांट्स के अंदर थ्रू आउट लाइफ, जीवन पर्यंत सेल डिवीजन चलता रहता है और सेल डिवीजन लगातार चलता रहता है, इसलिए लगातार थ्रू आउट लाइफ इनको ग्रोथ मिलती रहती है। तो प्लांट जो है वो थ्रू आउट लाइफ ग्रो करते हैं, right? They grow throughout life because of presence of meristematic tissue. Meristematic tissue. अब ये भी बात ध्यान रखिएगा कि जहां जहां मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होगा वहीं पर ग्रोथ होगी, यानी लोकलाइज्ड ग्रोथ देखने को मिलती है, ठीक है। आगे ये प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आएगा ना, तो वहां पर भी पढ़ेंगे हम लोग, ठीक। तो प्लांट्स में जो ग्रोथ है वो थ्रू आउट लाइफ होती है, क्योंकि सेल डिवीजन लगातार पूरी सा-, पूरे लाइफ चलता रहता है, और वो कहाँ पर होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अंदर होता है। एनिमल्स की अगर मैं बात करूं तो एनिमल्स के अंदर ग्रोथ एक सर्टेन एज तक ही होती है, ठीक है। एक ला-, जो लाइफ स्पैन है उसके एक सर्टेन एज तक ही ग्रोथ जो है वो शो करते हैं। तो animals grow only up to a certain age. Animals जो हैं वो एक सर्टेन एज तक ही ग्रो करते हैं, right? They grow only up to a certain age. अब एक चीज और ध्यान रखना, जैसे अगर हम लोग ह्यूमन का एग्जाम्पल देख लें तो ह्यूमन में बिल्कुल 20 साल 22 साल तक ही हाइट बढ़ती है, इसके बाद मोटापा ज़रूर बढ़ता है, ठीक है, लेकिन हाइट की जो ग्रोथ है वो बेटा एक सर्टेन एज तक ही होती है, ठीक है। तो सर्टेन एज तक ही हमको ग्रोथ मिलती है। लेकिन अभी जैसे मान लीजिए कि आपको कहीं स्किन पर हल्का फुल्का बर्न हो जाए या चोट लग जाए, ठीक है, यानी बेसिकली क्या हुआ, जो टिश्यू है उसमें प्रेजेंट जो सेल्स हैं उनका लॉस हो जाए, तो उस लॉस को रिपेयर करने के लिए सेल डिवीजन ज़रूर होता है, ठीक है। तो growth up to certain age because cell division certain age तक ही होती है, लेकिन कुछ टिश्यू के अंदर लॉस सेल को कंपनसेट करने के लिए, जो सेल्स खत्म हो गई हैं उन्हें वापस से ले आने के लिए, ठीक है, जिन सेल्स की डेथ हो गई उन्हें वापस से रिप्लेस करने के लिए सेल डिवीजन ज़रूर चलता है, ठीक है। तो एक तो ये बात भी ध्यान रखेंगे that, uh, cell division occurs in certain tissue, certain tissue to replace lost cells, ठीक है भाई। और एनिमल्स में प्लांट्स के जैसे नहीं होता है, एनिमल्स में जो ग्रोथ होती है वो डिफ्यूज होती है बेटा, पूरी बॉडी में ही ग्रोथ होती है, ठीक है। प्लांट्स में वहीं ग्रोथ होगी जहां पर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू मिलेगा, राइट। एक और बात कर लेते हैं ग्रोथ से रिलेटेड, वो है the difference in growth between unicellular and multicellular organism, ठीक है। तो अगर देखेंगे आप यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया, ठीक है। बैक्टीरिया में मान लीजिए एक ये बैक्टीरियल सेल है, ठीक है, इस बैक्टीरियल सेल का थोड़ा साइज बढ़ेगा और जैसे ही साइज एक सर्टेन, अ, लिमिट तक पहुंच जाएगा ये सेल क्या हो जाएगी, डिवाइड कर जाएगी, ठीक है। It will divide into two cells, ये दो सेल्स में डिवाइड कर जाएगा, ठीक, ओके। तो ग्रोथ जो है वो तो हुई, लेकिन अंत में आप देख रहे हैं कि एक सेल से दो सेल बन गई सिमिलर, और इसको हम बेटा क्या कहते हैं, रिप्रोडक्शन। तो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन ये दोनों ही इवेंट्स क्या हो रहे हैं, ये दोनों ही इवेंट्स यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर म्यूचुअली इंक्लूसिव इवेंट्स हैं या सिनोनिमस इवेंट्स हैं, ठीक है। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं बाय सेल डिवीजन, यहाँ सेल डिवीजन भी हुआ है, देखिए सेल डिवाइड कर गई है, ठीक है। और ये एक्चुअली हमें क्या दिख रहा है सर कि अपने ही जैसे दो लोगों को प्रोड्यूस कर दिया, तो रिप्रोडक्शन भी देखने को मिल रहा है, राइट। सो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ और रिप्रोडक्शन बेटा क्या चीजें हैं, दोनों ही एक दूसरे के सिनोनिमस हैं, ठीक। वहीं मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे हायर प्लांट्स, एनिमल्स, अगर हम अपने को देखें, ठीक है, हायर प्लांट्स और एनिमल्स, ठीक है, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, यहां पर बेटा जैसे अगर ह्यूमन की बात करें, ह्यूमन का एग्जांपल ले लें, तो पहले जब पैदा हुए और उसके बाद बेटा थोड़ा एज बढ़ती जाती बढ़ती जाती है, एक साल के होते हैं, दो साल के होते हैं, आठ साल के होते हैं, दस साल, फिर इसके बाद बेटा बारह तेरह साल की एज तक जाकर कहीं प्यूबर्टी आती है। इसके बाद ही जो है वो ऑर्गेनिज्म क्या कर सकता है, रिप्रोड्यूस कर सकता है। इससे पहले तक ग्रोथ तो हो रही थी, आगे भी ग्रोथ अभी चलती रहेगी, ठीक, लेकिन रिप्रोडक्शन तो नहीं हुआ। यानी ग्रोथ और रिप्रोडक्शन ये दोनों ही जो इवेंट्स हैं वो क्या हैं, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, यानी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं। तो गोल्डन पॉइंट आपको बताने वाला हूं अब, ठीक है, जितने गोल्डन पॉइंट बताऊंगा उनमें में से क्वेश्चन जरूर आएंगे, ठीक। पहला गोल्डन पॉइंट नोट करेंगे बेटा कि in higher plants and animals growth and reproduction are mutually exclusive events. Mutually exclusive events. What is the meaning of this? Independent events.
इंडिपेंडेंट इवेंट्स। ये इवेंट्स कैसे हैं? इंडिपेंडेंट हैं, एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है, राइट। वहीं अगर यूनिसेलुलर की बात करेंगे तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या हो रहा है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर जब ग्रोथ हो रही है तो अल्टीमेटली सेल डिवाइड कर जा रही है, यानी एक ही सेल से, एक सेल से दो सिमिलर सेल्स जो है प्रोड्यूस हो जा रही हैं, जिसे हम रिप्रोडक्शन भी कहते हैं, ठीक। तो इसलिए एक बार वापस जाएं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ रिप्रोडक्शन क्या था? सिनोनिमस था। तो अगर आप यहां देखें कि सर कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ में तो इंक्रीज इन मास भी हो रहा है, increase in number of cells भी हो रहा है, इसके अलावा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में तो इंडिविजुअल ही इंक्रीज हो गए, ठीक है। क्या इंक्रीज होगा भाई? पहले एक बैक्टीरिया था, फिर बैक्टीरिया क्या हो गए? दो। तो यहां हम ये भी लिख सकते हैं increase in number of individuals. तो दोनों ही चीजें मिलकर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रोथ हो जाएंगे बेटा, ठीक है। तो साथ में नोट कर लेना। और अब अगली प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ते हैं। अल्टीमेटली हमें ये कंक्लूजन हो रहा है, ये कंक्लूजन इससे निकल कर आ रहा है कि ग्रोथ जो है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सर लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जा रही है, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जा रही है, लेकिन नॉन लिविंग में भी पाई जा रही है, और इसलिए डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। Yes, it is a characteristic of living organism, it is a characteristic of living organism. तो conclusion, growth is not a defining property, property of living organism. ठीक है, ग्रोथ जो है वो एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है लिविंग ऑर्गेनिज्म की, ठीक है। अगली प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ते हैं बच्चे, दैट इज रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन अगर डिफाइन करें रिप्रोडक्शन को तो क्या है? अपने ही जैसे, मोर और लेस अपने ही जैसे प्रोजेनीज को प्रोड्यूस करना, ठीक, क्या कहलाता है? रिप्रोडक्शन, ठीक है। So it is, it is production of progenies more और less similar to the parent, parent और एस ब्रैकेट में लिख लेना, ठीक है। सिंगल पेरेंट से भी हो सकता है और दो से भी हो सकता है, ठीक है। तो पेरेंट्स, सो अपनी जैसी प्रोजेनीज प्रोड्यूस करना। अब अगर रिप्रोडक्शन को देखें तो रिप्रोडक्शन बेटा दो प्रकार का होता है, एक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम देखते हैं कि there is production of gametes, ठीक है। क्या बनते हैं? स्पेशल सेल्स बनते हैं सर, और उन्हीं सेल्स की मदद से ही नए प्रोजेनीज क्रिएट होते हैं। जब वो सेल्स यानी उन्हें क्या कहते हैं, गैमेट्स, वो क्या करते हैं, फ्यूज करते हैं, फर्टिलाइज करते हैं, तब एक सिंगल सेल्ड स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है जिसे जाइगोट कहते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ जाइगोट भी देखने को मिलता है। और ये बेटा होता कहाँ है, हायर प्लांट्स और एनिमल्स में, ठीक है। बाकी हायर प्लांट्स एनिमल्स में वहां पर भी कहाँ कितने हायर, कितने हायर एनिमल, कितने हायर प्लांट्स में होता है, ये सब हम लोग बेटा प्लांट किंगडम एनिमल किंगडम में देखेंगे, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसे कि फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल जैसे बाइनरी फिजन, बाइनरी फिजन बेटा, फ्रेगमेंटेशन, बडिंग, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ये सभी जो हैं वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के एग्जांपल्स हैं, या ये सभी चीजें, ये सभी फिनोमेना जो हैं वो एक प्रकार का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती हैं, ठीक है। जैसे अब ये भी नाम जो है हमें आगे मिलेंगे, एक नाम जैसे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है, ठीक है। आप एक अंकल जी के यहाँ घूमने गए अपने, ठीक है, आपके पिताजी के दोस्त हैं, उनके यहाँ आप घूमने चले गए, उनके यहाँ गुलाब का फूल लगा हुआ था, आपको बहुत अच्छा लगा, आपने मांगा, अंकल ने नहीं दिया, आपको बुरा लगा, आपने गुस्से में उसकी एक डाली तोड़ ली और घर ले आए, क्योंकि आपने पढ़ा था वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ठीक है। तो उस गुलाब के फूल की, उसके प्लांट की एक ब्रांच तोड़कर ले आए और ले आकर अपने घर पे लगा दिया। अब अगली बार अंकल आए, उन्होंने देखा कि अरे वाह, ये फूल तो इसके यहाँ भी है, ठीक। तो।